Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज हम पढ़ने वाले हैं about another theory of forgetting जो कि है Retrieval Failure Theory. तो आइए पढ़ते हैं विदाउट एनी डिले कि Retrieval Failure Theory होती क्या है। So when we talk about the Retrieval Failure Theory, तो इसमें यह माना जाता है कि जो भी इंफॉर्मेशन लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर्ड है बट वो एसेसिबल नहीं है, उसको हम रिकॉल नहीं कर पा रहे, उसको हम रिट्रीव नहीं कर पा रहे, उसको हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो ये बोलते हैं Retrieval Failure Theory. उन ऐसा मानना है कि उसमें जो इन्फॉर्मेशन है लॉन्ग टर्म मेमोरी में जो है इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, स्टोर्ड है, but it is not accessible, उसको हम रिकॉल नहीं कर पा रहे, उसको हम याद नहीं कर पा रहे हैं और उसका यूटिलाइजेशन हम नहीं कर पा रहे हैं। एंड वो क्यों नहीं एसेस कर पा रहे हैं? Because of the retrieval clues which are not present. Retrieval clues क्या है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, हम उसको आगे पढ़ने वाले हैं। तो जब हमें रिट्रीवल क्लूज़ नहीं मिलते हैं किसी, अ, स्टोर्ड इंफॉर्मेशन को याद करने के लिए, तब वो जो है हम किस उस इंफॉर्मेशन को रिकॉल नहीं कर पाते हैं। तो, अ, जब भी हम कोई न्यू मेमोरी को स्टोर करते हैं तो उसके साथ-साथ हम उस सिचुएशन को भी स्टोर होती है, उस एनवायरनमेंट की स्टोरेज भी होती है, जिस एनवायरनमेंट में, जिस कंडीशन में, जिन सिचुएशंस में हम इस इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हैं, तो उसको बोलते हैं retrieval cues. So when we come into the same situation again, these retrieval clues can trigger the memory of the situation. And वो इसलिए स्टोर होते हैं ताकि जब भी हम इस कंडीशन में दोबारा से आएँ तो हमें वो मेमोरी जो हमने स्टोर की है वो रिकॉल हो पाए और वो रिट्रीव हो पाए। तो उनको कहा जाता है रिट्रीवल क्लूज़। और ये रिट्रीवल क्लूज़ भी दो तरीके के हो सकते हैं। It can be of two types. One is the external, जिसको कि आप कॉन्टेक्चुअल भी बोल सकते हो, कॉन्टेक्स्ट बोल सकते हो, जिसमें क्या-क्या होता है, इट इंक्लूड्स द एनवायरनमेंट, जिस एनवायरनमेंट में, जिन सिचुएशंस में इंफॉर्मेशन स्टोर की जाती है, जैसे कि स्मेल किस प्लेस पे की गई है, किस कंडीशंस में की गई है, hot, dry, rainy, just like that. And second is the internal state, मतलब हमारा internal स्टेट क्या है, हमारा फिजियोलॉजिकल, फिजिकल और biological स्टेट, या जिसको कह सकते हैं आप mood क्या है, which includes our physical, emotional, हमारा mood, हमारा ड्रिंकिंग कंडीशन है, हम सिक हैं, इल है, angry हैं, क्या है। एंड बहुत सारे ऐसे एविडेंस हैं जो इस थ्योरी को सपोर्ट करते हैं। बहुत सारे लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं और हमें अपने एवरीडे एक्सपीरियंस से भी पता चलता है कि बहुत बार ऐसा होता है कुछ इन्फॉर्मेशन हमने याद की हुई होती है, बहुत अच्छे से याद की हुई होती है, लॉन्ग टर्म मेमोरी में जो स्टोर होती है, बट उसको हम रिकॉल नहीं कर पाते हैं। जैसे किसी का बर्थडे हो गया या फिर कोई भी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जिस जो कि हमें याद नहीं आता है। क्यों नहीं याद आता है? क्योंकि उसके लिए इम्पोर्टेंट या जो हिंट है, क्लू है रिट्रीवल के लिए, वो अवेलेबल नहीं है लॉन्ग टर्म मेमोरी में।
या अवेलेबल है तो सिचुएशंस डिफरेंट हैं। तो Tulving है, Tulving एक बहुत रिनोन्ड psychologist हैं, उन्होंने क्या आर्ग्यू किया, he argued in 1974 that information would be readily available or retrieved if cues are present when the information was encoded was also present when its retrieval is required. उनका कहना था वो इंफॉर्मेशन को रिकॉल करना, रिट्रीव करना आसान था जब क्यूज प्रेजेंट थे, जब हिंट प्रेजेंट थे, वो सेम हिंट जब कि वो इंफॉर्मेशन स्टोर की गई थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप कोई इंफॉर्मेशन, आप किसी क्वेश्चन का आंसर जो है अपने पर्टिकुलर रूम में लर्न करते हैं बट डे या नाइट में, एंड उसके साथ कोई स्लो सटल सा म्यूज़िक भी है, तो जब भी वो म्यूज़िक आप सुनेंगे तो आपको बहुत चांस, ज़्यादा चांस है कि आपको उसके आंसर भी याद आएंगे। तो यहाँ पे क्यू क्या हो गया, वो सॉन्ग, वो भी, वो क्यों हो गया, क्यों, क्योंकि वो भी उस आंसर के साथ आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर हो चुका है। The another example is if you propose to your partner, जब आप अपने पार्टनर को प्रपोज किया है and with a particular special song, तो जब जब आप वो सॉन्ग सुनेंगे तब तक आपको बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको अपने, अ, पार्टनर को प्रपोज किया था वो इवेंट याद आए। तो यहाँ पे सॉन्ग क्या हो गया, song become a retrieval clue. क्यों? क्योंकि it was present when information was encoded and retrieved. तो कहने का मतलब ये है जब कोई भी सिचुएशन में, अ, हम कोई भी इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे होते हैं, एनकोड कर रहे होते हैं, अगर सेम सिचुएशन रिट्रीवल के टाइम, रिकॉल के टाइम भी होती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि आपको वो इन्फॉर्मेशन याद हो और रिकॉल हो जाए। तो कंटिन्यूइंग द सेम थिंग, उन्होंने भी external context और internal context, context के बारे में बताया। External context क्या? Physical surrounding. He suggested that the information about the physical surrounding and the physical and psychological state, जिसको कि उन्होंने internal context कहा है कि जो भी फिजिकल और psychological स्टेट होती है learner की, that is stored at the same time as the information is learned. जब आपने कोई इंफॉर्मेशन लर्न करी है तो उसी टाइम आपकी जो learner है, जो पर्सन पढ़ रहा है, उसका internal mood क्या है वो इंफॉर्मेशन भी स्टोर होती है, और फिजिकल सराउंडिंग क्या है इंफॉर्मेशन वो भी स्टोर होती है। So reinstating the state and the context makes a recall easier by providing the relevant information while retrieval failures occur when appropriate cues are not present. उनका कहना है कि अगर अप्रोप्रिएट क्यूज प्रेजेंट नहीं होते हैं, इसलिए इंफॉर्मेशन प्रॉपरली स्टोर नहीं होती है एंड हमको इन्फॉर्मेशन याद नहीं कर पाते हैं। या फिर कोई डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट होता है, मतलब सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट होती है, जिस एनवायरनमेंट में हमने कोई चीज़ लर्न करी थी वो सेम एनवायरनमेंट नहीं है, तो वो इन्फॉर्मेशन स्टोर नहीं होते, रिट्रीव नहीं हो पाती है। इसको अभी हम और एक्सपेरिमेंट के साथ मैं आपको समझाऊंगी। Now context और external cues क्या होता है उसके बारे में हम डिटेल में पढ़ते हैं। Retrieval cues may be based on the context that is setting or situation in which information is encoded and retrieved. जैसे कि मैंने बताया कॉन्टेक्स्ट मतलब सिचुएशंस, कि किस सिचुएशन में हमने लर्न किया है, किन परिस्थितियों में। वो क्या हो सकता है, वो कोई पर्टिकुलर रूम भी हो सकता है, जब हमने ड्राइव किया हो वो चीज़ तब याद करी हो, रेनी सीज़न हो, हॉट वेदर हो, ज़्यादा विंटर हो, या आप कहीं घूमने गए हो किसी हिल स्टेशन पे, डेजर्ट में, वो सिचुएशन कुछ भी हो सकती है। And context also refers to the way the information is presented. Context वो भी होता है कि किस तरीके से इंफॉर्मेशन जो है स्टोर हुई है, कैसे, किस तरीके से वो हमारे माइंड में प्रेजेंट हो रही है, उसको भी हम कॉन्टेक्स्ट बोलते हैं। For example it can be printed, spoken, sung, मतलब गाकर वो इंफॉर्मेशन स्टोर हुई है, या फिर प्रिंटेड फॉर्म में यूज़ हुई है, या फिर किसी और मीनिंगफुल तरीके से, जैसे कि लिस्ट ऑफ अ वर्ड्स और list of a animal. And यहाँ पे बहुत सारे ऐसे एविडेंस एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं जिससे कि ये प्रूव होता है कि रिट्रीवल जो है, retrieval is more likely when context at the encoding matches the context at the retrieval. मतलब जो कॉन्टेक्स्ट एनकोडिंग के वक्त था वही अगर रिट्रीवल के टाइम भी है तो इंफॉर्मेशन जो है ईजिली से रिकॉल और रिट्रीव हो जाती है। जैसे कि मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग आपको एक्सपेरिमेंट बताऊंगी Braddley का, who he conducted this experiment in 1975। उन्होंने क्या किया, उन्होंने दो ग्रुप बना दिए। उन्होंने ही did the experiment with the deep sea divers. उन्होंने दो ग्रुप्स को बोला, एक ग्रुप जो कि बीच पे था, एक ग्रुप जो है जिसको अंडर वाटर जाके इंफॉर्मेशन लर्न करनी थी। तो उन्होंने एक लिस्ट ऑफ वर्ड्स दिए दोनों ग्रुप्स को, एंड उन्होंने पाया कि जो लोग बीच पे थे उनको बीच पर रहकर ही वो इंफॉर्मेशन, वो लिस्ट ऑफ वर्ड्स अच्छे से रिकॉल कर पाए, रादर देन जो जिन लोगों ने अंडर वाटर मतलब डाइव करके पानी के अंदर याद किया था, तो उनको डाइव करके पानी के अंदर जाना पड़ा ताकि वो लिस्ट को रिकॉल कर पाए।
सो एंड मोर एवर ये पाया गया कि जिन लोगों ने सेम एनवायरनमेंट में वो उन वर्ड्स को रिकॉल किया वो 40% मोर थे। That means they had learned and recalled 40% more words than those recalling in the different environment. मतलब अगर बीच पे जो लोग थे उनको अंडर वाटर भेजा गए, भेजा जाए तो उनकी इतनी रिकॉल नहीं थी जितना वो बीच पे रह गए, क्योंकि उन्होंने बीच पे लर्न किया था। सिमिलरली जिन्होंने अंडर वाटर लर्न किया था उनकी जो रिकॉल है वो 40% मोर थी when they were under water, उनका रिकॉल जो है 40% ज़्यादा था। तो this experiment, uh, is a very powerful evidence for the contextual cues. Next is the state of the internal dependent cues. Now state और interdependent cues के जैसे मैं बता चुकी हूँ पहले भी कि it, it is our physical and the psychological state which is similar at the encoding and the retrieval. जब हम कोई information को encode कर रहे होते हैं, याद कर रहे होते हैं, store कर रहे होते हैं, वो ही सेम स्टेट हो आपकी रिकॉल के टाइम भी, तो आपको प्रॉपरली रिकॉल हो जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई जोक आपको तब सुनाता है when you were drinking Saturday last night and it is more likely that you remember it in the similar state. मतलब आप जब भी दोबारा ड्रिंक करोगे तो you will, it's, um, there are more chances that you will remember that particular joke. And there can be various conditions. हमारे बहुत सारे स्टेट ऑफ माइंड है जो कि डिफर करते हैं। Like at times we are alert, at times we are tired, happy, sad, we are drunk and sober. So accordingly informations are encoded and they will be more likely to retrieve the information when they are in similar state. मतलब जब हम सिमिलर स्टेट में होंगे, सिमिलर हैप्पी मूड में होंगे, सिमिलर रोमांटिक मूड में होंगे, तब हमको वो सारी बातें याद आएंगी while we were, we dated with our spouse और with our partner. So there is another experiment, uh, you know, there is another thing which states this memory, which is called as a mood state dependent memory. इसको mood state dependent memory भी कहा जाता है। Information about the current mood state is often stored with the memory trace. जब भी हम कुछ learn करते हैं तो हमारा जो mood उस टाइम जो state है वो भी store हो जाता है। Therefore more forgetting, therefore there is more forgetting if the mood state at the time of the retrieval is different. अगर वही सेम मूड है, लाइक अगर आप बहुत गुस्से में हो तो you will not remember all those good things और good time you have spend with your spouse और your partner. तो आप वो सारी चीज़ें तभी रिकॉल कर पाते हो when you are in good mood, और, uh, the same mood जब आपको था, जब आप गुस्से में होते हो तो आपको वो सारी गुस्से वाली चीज़ें ही याद आती हैं जो आपने अपने हस्बैंड के साथ या फिर किसी वाइफ के साथ या स्पाउस के साथ जो आपने अंडरगो की होती हैं। तो कहने का मतलब यही है कि there should be less forgetting when the mood state at the learning and at the retrieval is same, and generally it is also known as the mood state dependent theory. तो friend, this was about the retrieval failure theory. I hope मैं कंसेप्ट समझाने में सक्षम रही हूँ, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इन वीडियोस की नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकन को प्रेस करिए और लाइक और कमेंट करना ना भूलिए। Thank you.